Hello students, welcome to our YouTube channel commerce with Kanojia ma'am. तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है pledge contract, Indian contract act 1872 का जो सेक्शन है उसके अंतर्गत ये आता है pledge contract. तो इस चैप्टर के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे duties and rights of pawnor and pawnee. तो देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। चलिए देखिए स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका मीनिंग पढ़ेंगे कि pledge क्या होता है। मीनिंग में pledge, pledge is a bailment of goods at security for payment of डेप्ट और परफॉर्मेंस ऑफ प्रॉमिस। जैसे कि हमने बेलमेंट वाला जो पढ़ा था, बेलमेंट पिछली वीडियो में पढ़ा था बेलमेंट, उसमें क्या होता था, एक पर्सन था वो दूसरे पर्सन को क्या दे रहा है, अपनी चीज़ दे रहा है। ठीक है स्टूडेंट, अपनी चीज़ दे रहा है तो और उससे क्या ले रहा है, कंसीडरेशन ले रहा है बस, तो उसको हमने बेलमेंट बोला था। लेकिन जब बेलमेंट के अंदर ही डेप्ट की बात आती है एज अ सिक्योरिटी रखने में, तो वो क्या कहलाती है, pledge कहलाती है। तो यानी कि जब एक पर्सन दूसरे पर्सन को क्या दे रहा है, अपनी चीज़ दे रहा है एज अ सिक्योरिटी के रूप में रखने के लिए, डेट के रूप में रखने के लिए, तो वो बेलमेंट कह, तो वो pledge कहलाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, बेलमेंट में हमने पढ़ा था कि जो बेलमेंट है उसमें दो पार्टी होती है, बेलर और बेली। इसमें होता है पानर और पानी। पानर जो अपनी चीज गिरवी रखता है, the person who pledges goods at security, जो अपनी चीज गिरवी रख रहा है। ठीक है, गिरवी रखने वाला कौन हो गया, पुअर हो गया। हम एक मान के चलते हैं, मतलब ऐसा रियल में नहीं है, मैं कुछ एक वो बना रही हूँ ताकि आपको याद रहे। पानी पुअर पर्सन, ठीक है, यानी जिसके पास पैसा नहीं है और उसको अब सिक्योरिटी में रखनी पड़ रही है अपनी चीज़। और पानी कौन हो गया, रिच पर्सन है जिसके पास सिक्योरिटी में रखी गई है हमारी चीज़, who receive the goods as security for payment of debt of performance और प्रॉमिस। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो आगे चलते हैं। अब हम पढ़ते हैं rights of pawnor. पानर कौन सा हो गया, पुअर पीपल। कौन, पुअर, जिसकी चीज़ रखी हुई है, उसके राइट्स क्या हैं। उसके फर्स्ट राइट है to get back the goods, अपने गुड्स को वापस लेना। जब वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा कर देगा, अपना डेट क्लियर कर देगा, तो उसको गुड्स वापस चाहिए, वो उसके राइट हैं। दूसरा, to redeem the goods. Redeem का मतलब होता है अपना डेट देकर अपनी चीज़ों को छुड़वाना, यानी कि वो छोड़ दे हमारी चीज़, पैसे दे रही है तेरे को, अब वापस दे दे, चल। To redeem the goods, goods को रिडीम करवाना।
Third, to take care and preserve the goods, goods की टेक केयर करके रखना, ठीक है, कि भाई जिसको मैंने अपनी गुड्स दी है मेरा अधिकार बनता है कि मैं उसको बोलूँ कि तू मेरी गुड्स की टेक केयर करके रखी हो, ठीक है। Fourth, to receive increase और प्रॉफिट फ्रॉम द गुड्स, कि जो भी इंक्रीज है, जो भी प्रॉफिट हुआ है मेरी गुड्स से वो मुझे वापस देगा, मेरा अधिकार ये बनता है। जैसे मैंने एक काव बेची है, मैंने एक गाय बेची है, उसको बछड़ा हुआ है, उस दौरान जब मैंने वो गिरवी रखी हुई है तो जो भी बछड़ा भी है और जो गाय भी है वो दोनों मुझे ही मिलेंगी, इंक्रीज और प्रॉफिट है वो उसमें से मुझे ही मिलेगा। पांचवा, to exercise right of debtor, जो भी देनदार के जो भी राइट हैं वो सारे उसको मिलेंगे, ठीक है, देनदार बन जाएगा वो। आगे आ जाओ भाई स्टूडेंट, ड्यूटीज़ क्या होती है, वो तो थे इसके कुछ राइट्स, अब ड्यूटीज़ क्या होती हैं इसकी, देखो। फर्स्ट ड्यूटी क्या होती है पानर की, जो पुअर पीपल की होती है, जिसने अपना क्या रखा है, चीज़ गिरवी रखी है। To disclose the defects in the goods, अब सपोज करो मैंने अपनी चीज़ कोई गिरवी रखी है तो वो मेरी चीज़ है, मुझे सारे उसके जो भी फॉल्ट्स वगैरह होंगे सब पता होंगे, डिफेक्ट्स होंगे सब पता होंगे, तो वो मुझे डिस्क्लोज करनी है, मेरी ड्यूटी बनती है सामने वाले पर्सन को जिसको गिरवी रख रही हूँ। दूसरा, to perform the promise at the time specified, जो भी टाइम स्पेसिफाइड किया है आपने, इतने टाइम में आपका डेट क्लियर कर दूंगा, उस टाइम में अपना प्रॉमिस को पूरा करना है आपको, ये आपका क्या बनती है, ड्यूटी बनती है। आ जाओ आगे, हाँ जी। टू पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस, जो भी आपको उस, अ, जो गिरवी रखी है चीज़ उससे रिलेटेड जो भी खर्चे होते हैं वो आपको ही पे करने पड़ेंगे, आपकी ड्यूटी बनती है। Fourth, to redeem the goods pledged before sale, देखो अगर आप टाइम पे डेप्ट नहीं, डेप्ट नहीं पे करते हो तो जो पानी है वो आपकी चीज़ों को बेच देगा, बेचने, बेच देगा। तो बेचने से पहले आप अपनी चीज़ों को रिडीम करवा लो, छुड़वा लो, यानी कि डेट दो और अपनी चीज़ें वापस ले लो, ये आपकी ड्यूटी बनती है। Fifth, to pay additional expenses, जो भी आपको ये जो करते टाइम पानी को जो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्चे लगते हैं, एडिशनल खर्चे लगते हैं, वो आपको पे करने पड़ेंगे। लाइक आपने कोई जो गाय हैं वो उसको क्या करी है, pledge करी है, तो गाय के रखने के लिए जो खर्चे हैं, उसको चारा हो गया, उसका जो भी खाना पीना जो भी हो गया, जो खर्चे हैं वो आप ही पे करोगे एडिशनल एक्सपेंसेस को, ठीक है। आगे स्टूडेंट्स, अब वो पढ़ा था हमने किसकी ड्यूटी, पानर की, ठीक है, यानी जिसकी चीज़ें थी। अब जिसके पास चीज़ें रखी जाएंगी उसकी ड्यूटी क्या बनती है, यानी जो रिच पीपल है, जो हमारी चीज़ों को गिरवी रख रहा है, उसकी ड्यूटी क्या बनती है? फर्स्ट फर्स्ट ड्यूटी बनती है to take care of the goods pledge. जो आपने किसी की गुड्स रख रखी है, रख रखी है उसको बहुत ध्यान से रखना है, क्योंकि किसी और की गुड है वो और उसको यूज़ नहीं करना है। दूसरा देखो, not to use the goods pledge. जो आपने गिरवी चीज़ें रखी हुई हैं उसको क्या करोगे आप, यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो सिर्फ आपको गिरवी रखी गई हैं, आपको यूज़ करने के लिए नहीं दी। जैसे बेलमेंट या कॉन्ट्रैक्ट में आपको चीज़ें यूज़ करने के लिए दी जाती है, ठीक है, यूज़ करो जब तक आपने कॉन्ट्रैक्ट करा है, एक महीने के लिए करा है तो एक महीने के लिए यूज़ करो और उसको वापस कर दो। लेकिन pledge में ऐसा नहीं होता, pledge में सिर्फ चीज़ें गिरवी रखी जाती है और उसका यूज़ करने के लिए आपको नहीं दी जाती, बस आपसे डेट के रूप में, सिक्योरिटी के रूप में रखी जाती है। Third, not to mix the goods with his own, अपनी गुड्स के अंदर सामने वाले की चीज़ को नहीं मिलाना है, ठीक है। Fourth, to return the goods after payment of debt. जब आपने कर्जा पे कर दिया है अपना तो वो गुड्स को क्या कर दो, रिटर्न कर दो। जब यानी कि सामने वाले ने, pawnor ने अपना कब्जा, वो जो कर्जा है वो पे कर दिया है, डेट पे कर दिया है, तो उसकी गुड्स को वापस दे दो। ये नहीं कि अपने पास रख लो कि पैसा भी ले लिया गुड्स भी रख ली, इतनी शानेपंती नहीं करनी है आपको, ठीक है, उसकी गुड्स को वापस देना है, तो आपकी ड्यूटी बनती है। Fifth, to return the increase और profit from the goods pledge. जो भी इंक्रीज हो रहा है या फिर प्रॉफिट हुआ है उसकी गुड्स में, जैसे गाय को बछड़ा हुआ था तो वो बछड़ा भी देना है, गाय भी देनी है, उसको वापस देनी है, ठीक है students. Six, to give notice before sale. देखो सामने वाले ने आपको क्या नहीं किया, टाइम पे डेट क्लियर नहीं किया, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले उसको नोटिस देना है, क्योंकि आप सेल करोगे उस गुड्स को, क्योंकि आपके काम की नहीं है, आप क्या करोगे, सेल गुड्स करोगे गुड्स को और उससे पैसे निकालोगे जो भी आपने डेट में दिया था। तो अगर आप उस चीज़ को सेल कर रहे हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले नोटिस दोगे सामने वाले को कि भाई अब लास्ट टाइम है तेरे पास, मैं तो गुड्स को सेल कर रहा हूँ, अगर छुड़वानी हो तो छुड़वा ले, ठीक है, नोटिस दे दिया। Seventh, to act in good faith. जो भी आप काम कर रहे हो उसको गुड फेथ में करो, किसी के साथ कुछ गलत नहीं करना, एक्सप्लॉइट नहीं करना किसी को, ठीक है। आगे अब जैसे उसके राइट्स थे pawnor के, तो ऐसे pawnee के भी राइट हैं, कौन कौन से हैं भाई देखो। फर्स्ट, राइट टू रिटेन। अगर आपका डेट क्लियर नहीं होता तो उस चीज़ को रख लो, रिटेन का मतलब होता है अपने पास रख लो, ठीक है, उसकी जो चीज़ रखी हुई थी आपने उसको संभाल के रख लो, रिटेन कर लो, ठीक है। दूसरा, राइट टू सेल। अगर आपका डेट क्लियर नहीं होता और अगर वो चीज़ आपके काम की नहीं है तो उसको क्या कर दो, सेल कर दो, आपके पास राइट है, ठीक है। Third, right to claim extraordinary expenses. जो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस बन रहे हैं आपको, वो सामने वाले pawnor से आपको क्लेम करने का राइट है, ठीक है।
Fourth, right against true owner. देखो अगर आपको ये नहीं पता था कि जो सामने वाले बंदे ने जिसने आपको वो गुड्स रखी है वो उसका ट्रू ओनर है या नहीं, या फिर उसने किसी की और की गुड्स चुरा कर आपको ले दियो कि भाई इसको कर ले, भाई गिरवी रख ले, pledge रख ले, ठीक है। तो अगर वो ट्रू ओनर सामने निकल के आए कि ये तो मेरी चीज़ है, तो वो आपको स्यू नहीं कर सकता उस टाइम पे, क्योंकि आपने तो गुड फेथ में खरीदा, गुड फेथ में उसको सिक्योरिटी के रूप में रखा था, तो इसलिए वो पर्सन आपको जो ट्रू ओनर है वो आपको स्यू नहीं कर सकता, वो आपके पास राइट है, ठीक है। फिफ्थ है राइट टू स्यू pawnor. अगर आपने, अगर pawnor ने आपके हाथ कोई फ्रॉड किया है, यानी चोरी की हुई चीज़ आपको एज अ सिक्योरिटी रखवाई है, तो आप क्या कर सकते हो, उसको स्यू कर सकते हो। क्या कर सकते हो, स्यू कर सकते हो, केस डाल सकते हो उसका, ठीक है स्टूडेंट्स। आई थिंक आपको ये जो आज की जो वीडियो थी वो पसंद आई होगी। इस वीडियो में हमने क्या पढ़ा, मीनिंग देखा कि pledge में, pledge रियल में क्या होता है। एक तरह से ये बेलमेंट का कंसेप्ट ही होता है, बट इसमें एज अ सिक्योरिटी के रूप में चीज़ को रखा जाता है, यूज़ करने के लिए नहीं दिया जाता है। इसमें दो क्या होती हैं, दो पार्टीज होती हैं, pawnor होती है, pawnee होती है। हमने पढ़ा rights of the pawnor, duties of the pawnor, then duties of the pawnee and rights of pawnee, ठीक है स्टूडेंट्स। तो business law के और कोई भी कंसेप्ट हैं जो आपको क्लियर नहीं हो रहे, कोई टॉपिक है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड करूंगी। और business law के कोई भी टॉपिक हैं आपको नहीं क्लियर हो रहे तो ज़रूर मुझे बताइए। और ऐसे ही business law की वीडियोस को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, commerce with kanojia mam, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you students.